नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Fact Show चैनल पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको आज मैं भरपूर नॉलेज देने वाला हूँ, ना सिर्फ इस सबमरीन के बारे में जो भारत के मैसिव सबमरीन है, इसके बारे में तो डिटेल से बताऊंगा ही, लेकिन आपको ये भी जानकारी देने वाला हूँ कि क्यों भारत हमेशा सबमरीन किराए पर लेता है, उन्हें खरीदता क्यों नहीं, खासकर परमाणु सबमरीन के बारे में। और ये भारत के साथ नहीं है, ये सभी देशों के साथ है। ऐसी क्या चीज़ है कि कोई भी देश ऐसी परमाणु सबमरीन नहीं बेचता, वो भी मैं आपको डिटेल से बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले चलिए जान लेते हैं अपनी जो भारत की सबसे बड़ी सबमरीनों में से एक आईएनएस चक्रा के बारे में। और बहुत ही खास सबमरीन है, ना सिर्फ इसकी जो स्पेसिफिकेशन वो तो खास है ही, इसकी ताकत भी खास है, लेकिन सबसे खास बात यह है कि भारत को जिस समय मिली थी उस समय भारत को बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी इसकी। ठीक जब भारत पर 2008 का एक जो हमला हुआ था, आप जानते हैं सभी, बहुत दुखदायक हमला था, मुंबई अटैक, उसके ठीक बाद भारत को मिलना, उसने भारत को बड़ी मजबूती पहुंचाई थी। और ये भारत के लिए हमेशा स्पेशल रही थी और हमेशा स्पेशल रहेगी भारत के पास, चाहे कितनी हथियार क्यों ना आ जाए। तो बात कर लेते हैं आईएनएस चक्रा के बारे में। तो इसका जो वेट है वो है 8140 टन। आपको बता दूं कि जो भारत ने खुद बनाई है आईएनएस अरिहंत परमाणु सबमरीन, उसका है करीबन 6000 टन, उससे 2000 टन ज़्यादा है। और ये रूस ने भारत को दी थी, जी हाँ। और इसका जो रूस में नाम था वो था के वन फिफ्टी टू नैरपा। नैरपा जो बैकाल झील है उसके एक हिस्से का नाम कहा जाता है। अक्टूबर 2008 में इसको लॉन्च कर दिया था, यानी पूरी तरीके से बनकर तैयार हो गई थी। और इसे 2009 में कमीशन किया गया था और भारत को इसे लीज पर दिया गया था। चार अप्रैल 2012 को ऑफिशियली भारतीय नौसेना में शामिल हो गई थी। 2011 में भारत को मिल गई थी। और इसका जो कॉस्ट था वो था करीबन भारत ने जो पे किया था लीज के लिए करीबन दो बिलियन डॉलर कहा जाता है। और इसका जो होम पोर्ट है आज की तारीख में वो पड़ता है विशाखापट्टनम में, मानी इसका होम पोर्ट विशाखापट्टनम है। ये एक किस टाइप की सबमरीन है? ये न्यूक्लियर अटैक सबमरीन है। और ये आ, मतलब कि जो इसकी लेंथ है करीबन 108 से 111 मीटर है, यानी कि लंबाई में बहुत बड़ी सबमरीन है ये। और आपको एक खास बात इसके बारे में बता दूं कि जब 2019 में बालाकोट एयर स्ट्राइक हुई थी तो जो खबरें आई थी कि पाकिस्तान की पीएनएस साद भारत की तरफ डिस्पैच की गई है जासूसी के लिए और हमले के लिए भी, यानी तैयार रहने के लिए। तो उस दौरान कहा जाता है कि इसी सबमरीन को भेजा गया था उसे पकड़ने के लिए। बाकी की जानकारी क्लासिफाइड है, उसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं है कि इसने ढूंढा या नहीं ढूंढा, वो मुझे मतलब कि कहीं जानकारी नहीं मिल पाई। और जैसे ही मिलेगी मैं आपको सूचित कर दूंगा। तो सबमरीन बहुत स्पेशल है ये न्यूक्लियर, इसकी सबसे बड़ी बात तो ये कि इसकी अनलिमिटेड रेंज है। न्यूक्लियर रिएक्टर होते हैं, इसमें इंजन नहीं होते, न्यूक्लियर रिएक्टर होते हैं जिसकी वजह से ये चलती है। और ये अनलिमिटेड समय तक पानी में रहनी रह सकती है। बस इसे आना होता है, जो अंदर क्रू होता है उसमें जो मतलब कि जो लोग होते हैं, जो जो सेलर होते हैं, जो नेवी के लोग होते हैं, उनके खाने पीने के सामान के लिए इसे आना पड़ता है, वरना इसमें सब कुछ सुविधाएं मौजूद है। ये अनलिमिटेड समय तक पानी में रह सकती है। जो डीजल और कन्वेंशनल सबमरीन होती है उन्हें सतह पर आना पड़ता है फ्यूल के लिए भी, जो का और साथ ही वो साउंड भी बहुत करते हैं डीजल वाली, आप सभी को पता होगा, जबकि ये साइलेंट होती है न्यूक्लियर, क्योंकि रिएक्टर से चलती है तो कोई साउंड तो इसमें होता ही नहीं, इसलिए इसे जासूसी के लिए भी सबसे बेस्ट सबमरीन माना जाता है और खासकर चीन के खिलाफ भी इसे बहुत ही एक अच्छी सबमरीन माना जाता है। और इससे आप कोई भी मिसाइल कहा जाता है कि फायर की जा सकती है, और कोई भी टॉर्पीडो इससे फायर की जा सकती है, हैवी वेट टॉर्पीडो भी लॉन्च कर सकती है। और भारत के पास ये इतनी मतलब कि इतनी जब ये आई आई थी, जब 2012 में इसे इंडक्ट किया गया था तो चीन और पाकिस्तान उस समय बौखला गए थे, क्योंकि भारत के पास परमाणु सबमरीन होना यानी भारत का एक तरीके से न्यूक्लियर ट्रायड पूरा कर दिया था रूस ने। उस दौरान भारत और रूस के संबंध एक अलग ही लेवल पर थे। आज की तारीख में तो बहुत ही आ, मतलब कि कम लो स्तर पर पहुंच चुके हैं, तो उसमें भारत की गलती नहीं है, इसमें भारत इसमें रूस की ही गलती है। उसने चीन के साथ गलबाहें ज़्यादा बढ़ानी शुरू कर दी और चीन ने भी इसमें अपना रोल अदा किया और भारत से दूर करने में रूस को एक अहम योगदान भी अदा किया। फिर भारत को मजबूरन अमेरिका की तरफ भी झुकना पड़ा। तो दोस्तों ये एक बेहतर सबमरीन थी। और अब आप बात कर लेते हैं कि मतलब कि भारत किसी भी देश से सबमरीन खरीदता क्यों नहीं है, उन्हें लीज पर ही क्यों लेता है, या फिर रूस या फिर कोई और देश भी सबमरीन जब खरीदते हैं तो उसे परमाणु सबमरीन या परमाणु टेक्नोलॉजी कोई भी होती है तो उसे लीज पर दी जाती है। कारण उसका है एक इंटरनेशनल लॉ जिसके तहत आप कोई भी चीज़ को दूसरे देश को जो परमाणु से संबंधित हो, न्यूक्लियर से संबंधित हो, उसे बेच नहीं सकते। तो इसलिए ये मैकेनिज्म तैयार किया गया है भारत और रूस ने कि भारत एक तरीके से लीज पर ले लेगा उसे और उसे भारत कभी भी लीज को बढ़ाता बढ़ाता रहेगा। उसकी भी एक टाइम ड्यूरेशन होती है कि आप किस कितने समय तक कोई भी परमाणु सबमरीन या किस तरह की टेक्नोलॉजी लीज पर दे सकते हो, तो उसे भारत हमें समय समय पर रूस के साथ बढ़ाता रहता है। लेकिन अब तो खैर भारत के पास खुद की टेक्नोलॉजी आ गई है परमाणु सबमरीन बनाने की, तो मुझे लगता है कि भारत आने वाले समय में इस तरह की चीज़ें बनाएगा। लेकिन हाँ, महंगी ज़रूर होती है इसे बनाना भी, इसलिए लीज पर लेना एक भारत के लिए भी सुविधा होती है कि भारत इसका पेमेंट थोड़ा थोड़ा करके देता रहता है और इसे बनाने की बजाय, क्योंकि एंड में तो हर चीज़ की एक वो एक खुद की मतलब कि उसकी खुद की टाइम ड्यूरेशन भी होती है जब उसे डिसमेंटल करना पड़ता है, तो उस दौरान तक भी भारत को एक ही फ़ायदा हो जाता है इसमें। तो ये कुछ कहानी थी I N S चक्रा के बारे में। और आप जानते हैं 2008 के, के हमले के दौरान भारत को भारत के पास अगर ये होती न्यूक्लियर सबमरीन तो शायद भारत बहुत ज़्यादा हावी हो सकता था पाकिस्तान पर। हालांकि उसमें दूसरे फैक्टर भी काम करते हैं। आपका इस पर क्या कमेंट है, कमेंट करके जो बताएगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले, ऐसे ही बहुत सारे डिफेंस, Foreignpolicy और फाइनेंस रिलेटेड वीडियो के लिए। Thank you much for watching video.